हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का studyiq पर। Studyiq के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप यहां मुझसे पूछ सकते हैं। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो संबंधित है ओडिशा राज्य में स्थित कोणार्क सूर्य मंदिर से। तो कोणार्क का विश्व प्रसिद्ध Sun Temple जो है, वहां पर बिजली की आपूर्ति के लिए अब सौर ऊर्जा का सहारा लिया जाएगा। तो sun temple would be lightened up with solar energy, इस विषय पे हम विस्तार से चर्चा करेंगे। ओडिशा राज्य के अंदर किसी भी exam के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, study I Q dot com या studyiq की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल है। इन कोर्सेज की मदद से आप बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी exam प्रिपरेशन कर पाएंगे। दोस्तों studyiq पर होली सेल जो है वो आ चुका है। किसी भी कोर्स में आप एनरोल करते हैं, अगर आप कोड यूज करते हैं शुभ थर्टी थ्री, तो इस कोड की मदद से आपको तैंतीस प्रतिशत तक के डिस्काउंट्स जो है वो studyiq के सभी कोर्सेज पे मिलेंगे। तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में एनरोल करें। विश्व प्रसिद्ध Konark Sun Temple जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है, कोणार्क, अ, शहर उड़ीसा का, इस मंदिर में अब सौर ऊर्जा जो है उससे पूरे के पूरे मंदिर का जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको पावर किया जाएगा। Sun Temple जो है वो अब इलेक्ट्रिसिटी, अ, जो है वो प्राप्त करेगा सौर ऊर्जा से। ओडिशा अपने कोस्टल टेम्पल को, अ, स-, अ, सी से करीब ये, अ, दो से ढाई किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। सरकार का उद्देश्य यह है कि शत प्रतिशत बिजली की आपूर्ति जो है वो सौर ऊर्जा से हो, जीरो एमिशन का जो टारगेट है, ताकि किसी प्रकार का उत्सर्जन जिसे हम कहते हैं, पर्यावरण को जो नुकसान पहुंचाता है वो ना हो। जब हम, अ, इस तरीके के, चाहे सौर ऊर्जा हो, विंड एनर्जी हो, या जब हम यहां से, अ, पावर जो है वो जनरेट करते हैं तो किसी प्रकार का एमिशन जो है वो एनवायरनमेंट में नहीं होता है। उसी उद्देश्य को यहां पर पूरा किया जाएगा। ये है कोणार्क का सूर्य मंदिर, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। कुछ समय पहले भी हमने Konark Sun Temple के विषय पे बात करी थी। तो दो हज़ार बीस मई के महीने में केंद्र सरकार ने ये योजना जो है वो शुरू करी थी, जिसका उद्देश्य था कि कोणार्क का जो स-, Sun Temple है इसको पूरी तरीके से इसका सौरकरण, सोलराइजेशन जो है वो करना है। Konark's transition to renewable energy is a part of an ambitious plan of Union Ministry of New and Renewable Energy. केंद्र सरकार में नवीनकरणीय एवं नवीन ऊर्जा मंत्रालय का उद्देश्य है कि दो हज़ार बाईस तक ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन जो है वो solar energy की हो सके। उस दिशा में ये एक कंट्रीब्यूशन होगा उड़ीसा सरकार की ओर से। The state also targets to generate twenty-two hundred megawatt from solar energy. सौर ऊर्जा से 2200 मेगावाट बिजली जो है वो पूरे के पूरे राज्य में बनाई जाएगी। Apart for apart of it utilised to run the sun temple. पूरे के पूरे राज्य से 2200 मेगावाट, 2200 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा, जिसमें से कुछ हिस्सा जो है उसका इस्तेमाल किया जाएगा इस Sun Temple में बिजली को संचालित करने के लिए। The innovative scheme is in line with government's vision, vision to transform ancient Sun Temple in Odisha and the historic Konark town into a Surya Nagari. सरकार का उद्देश्य रहा है कि कोणार्क टेम्पल, जिसे Sun Temple जो है, इसकी मौजूदगी के कारण कोणार्क टाउन जो है उसे सूर्य नगरी कहा जा सकता है। किसी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टेट लेवल एग्जाम्स में इस तरीके का सवाल इंपॉर्टेंट हो सकता है कि कौन सा शहर जो है हिंदुस्तान का वो सूर्य नगरी कहलाता है। तो बिकॉज Sun Temple जो है वो कोणार्क में मौजूद है, इस वजह से इस शहर को सूर्य नगरी कहा जाता है। उद्देश्य ये है कि सूर्य नगरी अब सौर ऊर्जा से ही चलाई जाए, ये सरकार का विजन रहा है। इससे पब्लिक को काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी जब एक additional source of solar energy जो है वहां पर मौजूद होगा, और साथ ही साथ एक मैसेज जो है वो जनता तक जाएगा of synergy between modern use of solar energy and the ancient Sun Temple in Odisha. Odisha का प्राचीन सूर्य मंदिर, जिसका महत्व जो है, जिसका सिग्निफिकेंस जो है, या जिसका कनेक्शन जो है वो सूर्य से है, अब उस ही मंदिर में सौर ऊर्जा जो है वो यूज की जाएगी, जिससे एक साइनर्जी जो है वो दोनों चीजों में बनती हुई नजर आएगी। इससे एक अहम प्रोत्साहन जो है वो मिलेगा solar energy को स्टेट और नेशनल लेवल पर। एज पर द मिनिस्ट्री 10 मेगावाट का grid connected solar project and solar off grid applications जो हैं वो सेट की जाएंगी, जिसके तहत सोलर पावर प्लांट्स होंगे, सोलर ट्रीज लगाए जाएंगे, सोलर ड्रिंकिंग वाटर कियोस्क होंगे। ये सारी की सारी चीजें जो है वो कोणार्क के अंदर शहर, कोणार्क शहर में जो है वो सेट की जाएंगी। ये पूरा का पूरा मिशन जो है काफी ज्यादा एम्बिशियस ये पूरा प्रोजेक्ट रहने वाला है, क्योंकि सौर ऊर्जा से रिलेटेड कोई भी प्रोजेक्ट जो है वो अनडाउटेडली काफी ज्यादा हेल्पफुल रहता है। प्लस ये प्रोजेक्ट जो है वो आ रहा है Sun Temple के लिए, तो जैसे मैंने पहले बताया कि एक साइनर्जी जो है वो दोनों के बीच में बिल्ड हो सकती है। ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है इसको अकम्प्लिश किया जाएगा केंद्र सरकार की फाइनेंशियल असिस्टेंस, इसका पूर्ण रूप से जो वित्त पोषण है वो केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा, जिसमें करीब 25 करोड़ रुपए की लागत आएगी और ये सारा का सारा अमाउंट जो है वो ministry of new and renewable energy द्वारा जो है वित्तीय सहायता की मदद से इसको पूरा किया जाएगा। यहां पर एक मेजर शिफ्ट जो है वो देखने को मिलेगा, जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है अब वो फॉसिल सोर्सेज से ना आकर के सौर ऊर्जा से आएगी, तो ये Sun Temple में जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है उसमें काफी ज्यादा हेल्प जो है वो मिलेगी कि एक रीन्यूएबल एनर्जी सोर्स से वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है। The financial benefit from solar energy will help divert spending on other developmental works of the temple. अब क्योंकि करंट सिनेरियो में जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन हो रहा है उसमें जो अमाउंट पे करना पड़ता है, क्योंकि जब ग्रिड से इलेक्ट्रिसिटी आ रही है तो उसके लिए टेम्पल अथॉरिटीज जो है वो एक बिल का भुगतान करते हैं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट को, वो अमाउंट जो है वो बच पाएगा जब बिजली सौर ऊर्जा से बनेगी, और वो अमाउंट जो अथॉरिटीज सेव करेंगी उसको मंदिर के अन्य डेवलपमेंटल कार्यों में लगाया जाएगा। कुछ दिन पहले हमने बात करी थी कि करीब एक सौ से ज्यादा सालों बाद जो सेंक्टम सेंक्टोरम है, जो गर्भगृह है इस मंदिर का, उसको खोला जा रहा है। दरअसल अगर हम Sun Temple की बात करें, आगे इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। 1250 में, थर्टीन सेंचुरी में ये मंदिर जो है वो बनाया गया था। उसके बाद इन द ईयर 1903, 1903 में, यानी कि इस मंदिर के बनने के करीब करीब 700 साल बाद ये मंदिर जो है इसका स्ट्रक्चर डिमोलिश होने की कगार पर आ चुका था। उस समय अंग्रेज हुकूमत ने इस मंदिर के अंदर जो है वो रेत भर दी थी पूरे के पूरे मंदिर में, ताकि इसकी वॉल्स और फ्लोर जो है वो कोलैप्स ना कर जाए, उनको सपोर्ट देने के लिए इसके अंदर रेत जो है वो भर दी गई थी। 1903 से लेकर के 2022 तक इस रेत को जो है वहां से निकाला नहीं गया था, क्योंकि एक डर था कि अगर इस रेत को निकाला जाएगा तो हो सकता है ये एंशिएंट मंदिर जो है वो पूरे तरीके से ढह जाए। लेकिन 2022 में इस आ, मंदिर के गर्भगृह को खोलने के लिए जो रेत है उसको धीरे-धीरे बाहर निकालने का काम जो है वो शुरू किया गया है। जल्द ही इस मंदिर को जो है वो पूरे तरीके से रेनोवेट किया जाएगा और उसके बाद लोग जो है वो मंदिर के अंदर तक जा पाएंगे। आप में से कुछ लोग अगर इस मंदिर में विजिट कर चुके हैं तो आप जानते होंगे कि मंदिर के अंदर तक जाने के लिए जो है वो आ, किसी को अलाउड नहीं है, क्योंकि मंदिर अंदर से बंद है, उसके अंदर रेत भरी हुई है। तो अब क्योंकि ऑलरेडी वहां पर डेवलपमेंटल काम जो है वो चल रहा है, तो एक बड़ा अमाउंट जो है उसको इलेक्ट्रिसिटी बिल से बचा करके यहां पर डाइवर्ट किया जा सकता है। लेकिन इतना इजी भी नहीं है कि इंप्लीमेंट इसको करना, क्योंकि इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट में काफी सारे छोटे बड़े इश्यूज जो है वो आ सकते हैं। सबसे बड़ा रीजन है जिसमें मैंने आपको पहले भी बताया कि मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर है ये बे ऑफ बंगाल से, जिस वजह से उड़ीसा की पूरी की पूरी जो 480 किलोमीटर की तट रेखा है, कोस्ट लाइन है, is prone to regular cyclones. वहां पर नियमित रूप से चक्रवाती तूफान जो है वो आते रहते हैं, और क्योंकि ये बिल्कुल कोस्ट लाइन के करीब मौजूद है, चक्रवाती तूफान के आने से ये पूरा का पूरा सोलर सेटअप जो है वो तहस नहस हो सकता है। इसके अलावा लैंड एक्विजिशन जो है वो अगेन मेजर चैलेंज है। हमने कल ही एक वीडियो में बात करी थी जहां पर हम वाटर बॉडीज के ऊपर फ्लोटिंग सोलर प्लांट्स जो है वो लगा रहे हैं, क्योंकि लैंड एक्विजिशन जो है वो एक मेजर इशू आ रहा है। भूमि अधिग्रहण जो है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए वो काफी ज्यादा दिक्कत पैदा कर रहा है। इस वजह से लैंड एक्विजिशन जो है वो इस प्रोजेक्ट के लिए भी काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट और बड़ा चैलेंज जो है वो रहने वाला है। कोस्टल एरियाज जो है वो जैसे मैंने आपको पहले बताया, एक तो साइक्लोन प्रोन है, और उसके अलावा जो इंटरनल लैंड्स है जो कोस्ट लाइन से थोड़ा दूर है वो इसी वजह से डेंसली पॉपुलेटेड है, क्योंकि people tend to move away from the areas which are prone to cyclones. अब समुद्र के तट पर बार-बार चक्रवाती तूफान आ रहे हैं तो लोगों के की टेंडेंसी यही होती है कि इस चक्रवाती तूफान के इंपैक्ट से बचा जा सके। इस वजह से जो इंटीरियर्स हैं इस राज्य के वो काफी ज्यादा डेंसली पॉपुलेटेड होते जा रहे हैं। वहां पर जमीन का अधिग्रहण करना जो है वो थोड़ा सा एक चैलेंज के रूप में सामने आ रहा है। हम बात कर रहे हैं Sun Temple जो कि konark में स्थित है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो।
धार्मिक नगरी पुरी में ये मंदिर जो है वो सिचुएटेड है। It is designed in the shape of colossal chariot. एक विशाल रथ के आकार का ये मंदिर जो है वो बनाया गया था। भगवान सूर्य को समर्पित ये मंदिर है और अब उसी सौर ऊर्जा से जो भगवान सूर्य से ही आती है उससे इस मंदिर में पूरा का पूरा जो पावर है वो सप्लाई किया जाएगा। इस मंदिर को बनाने में 12 व्हील्स जो है वो बने हुए हैं इस मंदिर के आर्किटेक्चर में। दोनों ओर 12 बड़े-बड़े व्हील्स जो है वो बनाए गए हैं। इस तरीके के 12 व्हील्स जो है वो बनाए गए हैं। आपने कभी नेट पे देखा होगा या फिर अगर आपने विजिट किया तो आपने जरूर ये 12 व्हील्स जो है इनकी झलक देखी होगी। अब ये 12 व्हील्स का क्या महत्व है ये अभी तक क्लियर नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि ये 12 व्हील्स जो है वो 12 महीनों को रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ लोगों का कहना है कि ये दिन के 12 घंटों को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन इस पे एग्जैक्ट क्लैरिटी जो है वो अभी तक नहीं मिल पाई है। ये जो टेम्पल है इसका एक डायरेक्ट कनेक्शन था समुद्री जहाजों से। जो समुद्री जहाजों को चलाने वाले थे उनका कहना था, वो इस Sun Temple को ब्लैक पगोड़ा कहा करते थे। ब्लैक पगोड़ा इसलिए, एक तो इस मंदिर का रंग जो है, इसका आर्किटेक्चर जो है वो ब्लैक कलर का है, इस वजह से इसको ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है। और ऐसा बताया जाता था पुराने समय में कि इस मंदिर के अंदर किसी प्रकार की मैग्नेटिक पावर्स हैं, क्योंकि ये कोस्ट लाइन के करीब स्थित है तो समुद्र के तट पर आने वाले जहाजों को ये मंदिर जो है ये अपनी ओर खींचता था, जिससे वो तटरेखा से टकरा करके जहाज जो है वो बर्बाद हो जाते थे। ये एक कहानी जो है इसके रिलेटेड कही गई है। करीब 2 से 2.5 किलोमीटर का ये स्ट्रेच जो है समुद्र तट से Konark Sun Temple तक का है। और ऐसा माना जाता है कि समुद्र के अंदर जो जहाज आते थे ये मंदिर उनको अपनी ओर खींच लेता था, जिस वजह से वो समुद्री जहाज जो है वो बर्बाद हो जाते थे। तो ये पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन जो है इस Konark Sun Temple के बारे में है। सन टेम्पल्स जो है वो देश भर में करीब 10 से 12 प्रसिद्ध सन टेम्पल्स हैं, जिसमें से सबसे प्रसिद्ध जो है Konark Sun Temple माना जाता है। इसके अलावा मोधेरा Sun Temple है मेहसाना गुजरात में, Sun Temple गया में है, मारतंड Sun Temple जो है वो अनंतनाग में है, सूर्य पहाड़ टेम्पल असम में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सन टेम्पल्स हैं जो कि देश के अलग-अलग कोनों में जो है वो मौजूद है। इसके विषय पे हम लोग बात कर रहे थे क्योंकि Konark का Sun Temple जो है वो अब पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से संचालित किया जाएगा। I hope हमको विस्तार से ये आर्टिकल समझ में आया होगा। ओडिशा राज्य से ये संबंध रखता है। ओडिशा स्टेट के अंदर किसी भी exam के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, studyiq के बेहतरीन कोर्सेज की मदद से आप अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा बेहतर बना सकते हैं। studyiq पर होली सेल जो है वो आ चुका है, जिसके अंदर आपको 33% तक के डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप इस्तेमाल करते हैं ये कोड शुभ 33, तो डेफिनेटली इस कोड का इस्तेमाल करते हुए इन कोर्सेज में एनरोल करें और अपनी प्रिपरेशन को शानदार बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।